हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, अब तक हमने आइलर मेथड और कुछ स्पेशल मेथड जिससे कि हम differential equation, first order differential equation या हायर ऑर्डर differential equation का न्यूमेरिकली सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, यानी अप्रोक्सीमेटली सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। ये सब हम कुछ पढ़ चुके हैं। इस वीडियो में जो पढ़ेंगे हम पढ़ेंगे Runge's method. Basically Runge's method और रुंजे कुट्टा दो मेथड होते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ओनली रुंजेज मेथड जो कि रुंजे के द्वारा दिया गया था। उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियोज होंगी उसमें हम पढ़ेंगे रुंजे कुट्टा मेथड, जिसमें रुंजे कुट्टा मेथड होगा differential equation, simple differential equation के लिए, साइमल्टेनियस साइमल्टेनियस differential equation के लिए and higher order differential equations के लिए हम रुंजे कुट्टा मेथड पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम देखेंगे कि रुंजे कुट्टा मेथड से क्वेश्चन किस तरह से सॉल्व करते हैं और रुंजे कुट्टा सॉरी रुंजे मेथड का बेसिक एज्यूम्पशन क्या है। तो consider the differential equation. Suppose इस तरह की differential इक्वेशन है d y upon d x equal to f x y, जहाँ पे y x zero equal to y zero given condition है। तो उसकी कंडीशन में integrating both side of one from x zero to y zero and x one y one, यानी एक्स जीरो वाई जीरो से एक्स वन वाई वन के बीच में हमें इंटीग्रेशन करना है। वेयर एक्स वन बराबर क्या है, एक्स जीरो प्लस एच। तो इंटीग्रेशन करते हैं तो y zero to y one d y और ये x zero to x zero plus h f x y d x. तो इंटीग्रेशन करने पे ये तो सिंपल डी वाई है, तो ये हमारे पास ये वाई इस तरह से वाई जीरो टू वाई हो जाएगा, तो जो कि वाई माइनस वाई जीरो आएगा, तो y sorry y one y one तक है तो y one minus y zero आएगा, और वाई वन जब इसको वाई जीरो को इधर ले जाएंगे तो ये आ जाएगा वाई जीरो प्लस और ये integration x zero to x zero plus h f x y d x. तो फ्रेंड्स इस तरह से इंटीग्रेशन करते हैं। तो सिम्पसन मेथड जो है वो बेसिकली किस चीज़ पे बेस्ड है, वो बेस्ड है बेस्ड है हमारे पास to evaluate the integral of on R H S we shall use Simpson one third rule. जो रुंजेज मेथड जो है वो सिम्पसन वन थर्ड रूल पे बेस्ड है, जो कि हम न्यूमेरिकल एनालिसिस में पढ़ते हैं। Simpson one third rule, Simpson three by eight rule, इस तरह से सिम्पसन टू थर्ड रूल, दो तीन रूल्स हैं जिनको हम पढ़ते हैं, तो उसी पे बेस ये रूल होता है। वी डिवाइडेड द इंटरवल, इसके लिए हम क्या करते हैं, जो इंटरवल होता है x zero x zero plus h into two equal part, उसको हम दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं विद the width, जिसकी चौड़ाई जो होती है वो होती है h by two, and find the value of integral, और उन पर हम इंटीग्रेंट की वैल्यू जो एफ एक्स वाई होती है उसकी वैल्यू इन पॉइंट पे निकालते हैं x zero x zero plus h by two and x zero plus h, और उसके बाद हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो अब देखते हैं हम क्वेश्चन को सॉल्व किस तरह से करते हैं इसकी हेल्प से।
एक एग्जांपल ले रहे हैं, use Runge's method to find on approximate value of y when x बराबर 0.8 गिवन that दिया हुआ है d y upon d x equal to root of x plus y, y 0.4 पे जो कंडीशन है वो है हमारे पास 0.41 और हमें लेना है एच बराबर 0.2 लेना है। तब हम किस तरह से इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे एफ एक्स वाई बराबर क्या है, root of x plus y और एच बराबर क्या है 0.2। We first compute y 0.6। सबसे पहले हमें वाई जो है वाई की वैल्यू एट 0.6 पे कंप्यूट करनी होगी। उसके बाद वाई की वैल्यू 0.8 यानी कि एच की वैल्यू जितनी है 0.4 से आगे बढ़ा के 0.2 आगे बढ़ा दें तो 0.6 पे पहले कंप्यूट करेंगे, उसके बाद 0.6 प्लस 0.2 यानी कि 0.8 पे कंप्यूट करेंगे। तो पहले 0.6 पे कंप्यूट करते हैं। Four y zero point six we have x zero बराबर क्या दिया हुआ है, एक्स जीरो जो है वो जीरो पॉइंट चार दिया दिया हुआ है और उस पर वैल्यू दी हुई है zero point four one. F zero x zero y zero function की value x zero y zero पर अगर हम देखें तो क्या हो जाएगी zero point four and zero point four one, तो ये हो गई zero point four plus zero point four one. Simply इसमें वैल्यू फंक्शन में वैल्यू पुट की हमने एक्स और वाई की, तो ये आ गया हमारे पास सॉल्व करने पर 0.9। अब फंक्शन की value at x zero plus h by two and y zero plus h by two f zero, तो यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे ये हो जाएगा हमारे पास फंक्शन की वैल्यू जब यहाँ पे देखते हैं तो हो जाएगा zero point four plus zero point one और वाई जीरो वैल्यू क्या थी 0.1 और यहाँ पे एच बाई टू क्या था, एच बाई टू जो था zero point two by two तो हो जाएगा 0.1, तो zero point one and f zero, f zero क्या आया, एफ जीरो आया 0.9, तो ये हो गया 0.9, यानी इसको सॉल्व किया तो आएगा 0.5 और 0.5। एफ की वैल्यू 0.5 एंड 0.5 पे निकालते हैं तो इसमें वैल्यू पुट करते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा 1। उसके बाद हमें वैल्यू थर्ड पॉइंट जो निकालना है एफ के, जो कि f x zero plus h and y zero plus h f zero है। तो एफ के जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास x zero plus h, x zero zero point चार था और एच जो था वो जीरो पॉइंट टू था, तो zero point four plus zero point two और y zero plus h f zero, तो वाई जीरो क्या जीरो पॉइंट चार एक और एच एफ जीरो तो zero point two into zero point nine, तो ये होगा 0.6, ये वैल्यू जो है 0.6 और ये वैल्यू सॉल्व करेंगे तो 0.59। तो फंक्शन की वैल्यू सिंपली पुट करेंगे हम इसमें रूट एक्स प्लस वाई में ये वैल्यू, तो ये वैल्यू पुट करने पे आ जाएगा हमारे पास zero one point zero nine zero eight, तो ये हमारे पास हो गया। अब हम एफ वन की वैल्यू देखते हैं, तो एफ वन की वैल्यू क्या होगी, एफ वन की वैल्यू जो होगी वो होगी f x zero plus h y zero plus f h sorry h f k, जो है यहाँ पे एफ के आया है, तो इसके लिए हो गया f zero point four plus zero point two, तो जो एक्स जीरो प्लस एच पे हम वैल्यू निकाल रहे हैं zero point four and zero point two, y zero की वैल्यू क्या zero point four four one, h की वैल्यू जीरो पॉइंट हमारे पास टू है और एफ के की वैल्यू क्या है One point zero one point zero nine zero eight जो जो कि हमने यहाँ पे पुट कर दी। तो यहाँ पे हमने इंटू जीरो पॉइंट टू भी करना है। सो जीरो पॉइंट टू करेंगे तो जीरो पॉइंट टू इंटू ये और प्लस ये टर्म, तो ये आ जाएगा हमारे पास जीरो पॉइंट सिक्स डॉट ए, और यहाँ पे वैल्यू जो इसको सॉल्व करने पे zero point four one into zero point two into one point zero nine zero eight, इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा zero point six two one six two eight one six. और जब इसको हम वैल्यू पुट करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास one point one zero eight six. तो हमें एफ नेक्स्ट पॉइंट के निकालने के लिए हमारे पास क्या चाहिए होता है, वाई जीरो चाहिए होता है जो कि गिवन दिया होता है, एफ जीरो जो हमने निकाल चुके हैं, एफ एम भी निकाल चुके हैं, एफ एफ वन भी निकाल चुके हैं। बेसिकली एफ एम जो था वो ये था हमारे पास, F zero F F M और ये हो गया हमारे पास जो हमने सेकंड में निकाला था ये, इसको हम एफ एम से भी डिनोट करते हैं फ्रेंड्स। तो ये हो गया हमारे पास। अब ये सारी वैल्यूज आ चुकी हैं, तो ये हमारे पास आ गया वाई एट जीरो पॉइंट सिक्स पे वाई जीरो की वैल्यू पुट की, एच की value zero point two upon six और एफ जीरो की वैल्यू जो कि जीरो पॉइंट नाइन आई थी हमारे पास स्टार्टिंग में, ये एफ जीरो की वैल्यू जीरो पॉइंट नाइन ये हमने पुट की यहाँ पे। उसके बाद फोर इंटू एफ एम की वैल्यू जो कि वन आई थी हमारे पास यहाँ पे, जो कि X zero plus H by two and Y zero plus H by two F zero पे थी, ये वैल्यू ये हमारे पास वन एंड हमारे पास एफ वन की वैल्यू जो आई है वो आई है one point one zero eight two, जो कि ये लास्ट में आई थी। ये वैल्यूज हम सारी पुट की हमने यहाँ पे, तो वैल्यू पुट करने पे सॉल्व किया तो ये आ गया zero point six one zero two. तो वाई की वैल्यू एट जीरो पॉइंट सिक्स पे क्या है हमारे पास, zero point six one zero two. अब ये वैल्यू आ चुकी है हमारे पास। अब हम इन वैल्यूज को जो वैल्यू आ चुकी है उनको इनिशियल लेते हुए नेक्स्ट पॉइंट पे निकालेंगे। तो हमने इसको इनिशियल ले लिया एक्स जीरो, सपोज कि हमारे पास अब आप सपोज कर लो कि हमारे पास ये दिया हुआ है कि एक्स जीरो पॉइंट सिक्स पे वाई जीरो जो है वो ये है, तब हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो उस कंडीशन में हमारे पास F zero X zero Y zero पे अगर सॉल्व करते हैं तो फंक्शन की value X zero zero point six और वाई जीरो जो आया था zero point six one zero two पे वैल्यू आ चुकी है one point one zero zero. जब इसको सॉल्व किया तो ये आ जाएगा हमारे पास। फिर से हमने सिमिलरली जैसे पहले किया था एफ एम निकाल रहे हैं तो F X zero plus H by two Y zero plus H by two F zero, इस पर हमने वैल्यू निकाली तो हमारे पास सारी वैल्यू जो नॉन वैल्यूज हैं तो ये वैल्यू पुट की जीरो पॉइंट सिक्स ये हमारे पास X zero H by two ये आ गया, वाई जीरो ये हमारे पास जो हमने निकाला था और जीरो पॉइंट वन एच ये एच बाई टू से आ गया और एफ जीरो जो कि हमने ये निकाला था ये वाली टर्म, तो इनको इनको जब सॉल्व किया तो ये आ जाएगा हमारे पास zero point seven and zero point seven two zero two. जब सॉल्व किया तो हमारे पास one point one nine one seven आ गया, ये हमारे पास आ गया।
उसके बाद एफ के की वैल्यू निकाली, तो एफ के की वैल्यू जो है F X zero plus H and Y zero plus H F zero, ये आ गया हमारे पास। एफ के की value X zero plus H and Y zero plus H F zero पे होती है, तो ये हमारे पास आ गया एक्स जीरो प्लस एच की वैल्यू जो है वो zero point six plus zero point two and Y zero जो कि हमारे पास ये दिया हुआ था, सपोज हम लेके चले थे कि वाई जीरो की वैल्यू ये आ चुकी है हमारे पास ये, and zero point two into one point one जो कि हमारे पास यहाँ पे आया था एफ जीरो की वैल्यू। तो यहाँ से हमारे पास एफ के की जो सॉल्व किया तो ये आ जाएगा one point two seven six seven, तो ये आ गया। अब हमें एफ वन की वैल्यू निकालनी है। एफ वन की वैल्यू क्या होती है, F X zero plus H and Y zero plus H F K. तो यहाँ को सॉल्व किया तो ये zero point six plus zero point two और वाई जीरो की वैल्यू गिवन थी हमारे पास, और एफ के की वैल्यू ये हमने अभी निकाली है, ये वैल्यू इसमें पुट की तो ये आ जाएगा F zero point eight and zero point eight six five five. इसको सॉल्व किया तो हमारे पास आ जाएगा one point two nine zero five. अब हमारे पास ये वैल्यू आ चुकी है। अब F X zero plus H क्या होता है, Y zero plus H by six F zero plus four F M plus F one. जब इसको सॉल्व किया हमने, इसमें वैल्यू पुट की, एफ जीरो की वैल्यू जो कि हमारे पास ये रही हमारे पास one point one zero, F M की वैल्यू जो कि ये रही हमारे पास, और एफ वन की वैल्यू ये रही। ये सारी वैल्यूज हमने पुट की और क्वेश्चन को सॉल्व किया तो हमारे पास वाई एट जीरो पॉइंट एट पर आ गया हमारे पास zero point eight four eight seven, zero point eight four eight seven ये हमारे पास आ चुका है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम रुंजेज मेथड से, ये, ये मेथड जो ओनली था रुंजेज मेथड था। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में रुंजे कुट्टा मेथड्स पढ़ेंगे और क्वेश्चन को इस तरह से किस तरह सॉल्व करते हैं वो सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you friends.